नमस्कार, आज तक के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। हमारे साथ है आज के न्यूज मेकर, मध्य प्रदेश के अगले मुख्यमंत्री, congress के नेता कमलनाथ जी। कमलनाथ जी, जैसे मैंने कहा मध्य प्रदेश के अगले मुख्यमंत्री, आपके चेहरे पर मुस्कुराहट आई, लेकिन मानिए पिछले कुछ दिनों में आप बहुत नर्वस थे। 114, 109, 230 की असेंबली, कहीं ना कहीं आप पर नर्वसनेस तो बहुत होगी। आज थोड़े रिलैक्स नजर आ रहे हैं।
मैं रिलैक्स्ड हूँ, पर ये स्वाभाविक है कि मैं नर्वस था, क्योंकि जब ये आंकड़े पूरे नहीं आ रहे थे, पर जब हम 214, 215 तक पहुँच गए, 114 तक हम पहुँच गए, तो कोई मुझे डर नहीं था, तब मैं रिलैक्स था, क्योंकि बीजेपी दो, 208 या 209 पर, 109 पर थी।
114, 100, 109 पर।
अगर इनको 109 में सब कुछ इसके बाद भी मिल जाता, ये नंबर पार नहीं करता।
नहीं नहीं, आपको मायावती की सपो-, का सपोर्ट लेना पड़ रहा है, अखिलेश जी का लेना पड़ रहा है, इंडिपेंडेंट जो कुछ congress के बागी थे उनका लेना पड़ रहा है। यानी बड़े मशक्कत के बाद, बहुत दिक्कत के बाद ये सरकार बन रही है। बहुत आपको एक तरह से इन पर निर्भर रहना पड़ेगा, मायावती जी और अखिलेश जी पर।
इसका, इस बात का मुझे पूरा यकीन था कि बसपा, बहुजन समाज पार्टी बीजेपी के साथ नहीं जाएगी। मेरे को पूरा विश्वास था कि समाजवादी बी, बी, बीजेपी के साथ नहीं जाएगी। तो मुझे किस बात की नर्वसनेस? हम 214 पर थे, तीन इनके आ गए तो हम 217 हुए।
आपको नर्वस ये बात से होना चाहिए था कि बीजेपी की सरकार केंद्र में है, भोपाल में भी थी, गवर्नर भी बीजेपी की पूर्व मुख्यमंत्री रही है आनंदीबेन पटेल। कहीं आपको यह डर नहीं था कि गोवा की तरह आपको बुलाएंगे ही नहीं गवर्नर साहब?
देखिए, ये, ये अगर हम सिंगल लार्जेस्ट पार्टी थे और गवर्नर ने हमें रात को कह दिया था कि मैं सरकारिया कमीशन में जो कहा है कि हम सिंगल लार्जेस्ट पार्टी को बुलाऊंगी, प्रश्न ये था कि इनके साथ ही किसी कोई भी जुगाड़ करते, बहुत जुगाड़ करने का कोशिश किया भारतीय जनता, बहुत बहुत
किया है। आप कह रहे हैं shivraj singh chouhan, अमित शाह, नरेंद्र मोदी ने जुगाड़ करने की कोशिश की, मोदी जी ने तो आपको बधाई दी congress पार्टी को।
बहुत। जब इन्होंने सोचा कि अगर हमें चार स्वतंत्र जो इंडिपेंडेंट्स हैं, हम 209 से 213 आ जाएंगे, समा 113, उसके बाद समाजवादी हमारे साथ आएगी नहीं, बसपा हमारे साथ आएगी नहीं, तो इनको ये बात समझ आ गई कि अगर ये चार आ भी गए, पर इन चारों को उन्होंने काफ़ी प्रलोभन दिया, काफ़ी कुछ उनको, बहुत बढ़िया,
113। नहीं नहीं, आप बड़ी बात कह रहे हैं। आप कह रहे हैं कि कोशिश की गई इन इंडिपेंडेंट्स को बीजेपी की तरफ करने के लिए, मायावती को एक तरफ करने के लिए, अखिलेश
बिल्कुल बिल्कुल, मैं ये इन्होंने मुझे, जो हमारे इंडिपेंडेंट्स हैं उन्होंने मुझे ये बात बताई, बताया कि हमें इस प्रकार का आपको ये, ये मिलेगा, वो मिलेगा, उस मैं जाना नहीं चाहता, आपको ये पद मिलेगा, ये मंत्र, मंत्रिमंडल में आपको ये मंत्रालय
क्या बताया? पर अब आपको अब आपको करना पड़ेगा, आप, आपको मायावती जी को अकोमोडेट करना पड़ेगा, उनके जो दो एमएलए हैं, विधायक हैं, उनको आपको आ, मंत्री बनाना पड़ेगा, अखिलेश के एमएलए को मंत्री बनाना पड़ेगा।
नहीं, मैं मायावती जी को और अखिलेश यादव जी को धन्यवाद देना चाहता हूँ। जब मैंने उनसे फ़ोन में बात करी, उन्होंने कोई ऐसा शर्त, कोई शर्त नहीं रखी।
कोई शर्त नहीं रखी है।
उन्होंने कहा हम आपको सपोर्ट करेंगे, कोई शर्त नहीं रखी। मैं इसीलिए मैं उनका धन्यवाद करता हूँ, मैं उनका कदर करता हूँ कि उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं करी कि आप ये करना वो करना, ये हमारी शर्त है।
ये कहा जा रहा है कि रिटर्निंग ऑफिसर जो भी थे, जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे, वो भी कहीं ना कहीं आपको आप उनको फोन कर रहे थे, कहीं आपको आपको भी डर था कि कहीं ये जो इतने इतने मार्जिन से आप जीत रहे थे, 300 वोट 400 वोट, कहीं डर था कि कहीं बीजेपी निकल आए?
नहीं, मुझे, मैं जो रिटर्निंग ऑफिसर्स थे उनके ऊपर दबाव था।
दबाव था?
ये तो सब जानते हैं, कोई मैं नई बात नहीं बता रहा, बहुत दबाव था कि कुछ करिए, इसको थोड़ा दाएं बाएं करिए, ये सब दबाव था। मैं भी उनसे बात कर रहा था और मैं उन्हें समझा रहा था कि 11 के बाद 12 भी तो आएगी। तो ये मैंने साफ बात कही उनसे कि मैंने उनसे केवल एक बात कही कि आप ट्रांसपेरेंट रहिए, आप सही काम करिएगा, आप अपनी शपथ जो आपने ली है, सर्विस की शपथ जो आपने ली है, इसका सम्मान करिएगा, इसकी इज्जत करिएगा।
नहीं, क्योंकि ये
हमें और कुछ नहीं चाहिए, हम नहीं चाहते आप कुछ किसी की मदद करें।
लेकिन kamalnath जी, असली चुनौती तो अब है। पहली बात तो यह है कि congress में गुट बहुत है मध्य प्रदेश में। jyotiraditya scindia का कैंप, दिग्विजय सिंह का कैंप, अरुण यादव का कैंप, अब अजय सिंह हालांकि वो हार गए, उन, उन, उनके समर्थक, kamalnath के समर्थक, सबको साथ लेकर आपको काम करना पड़ेगा अब।
मेरा सौभाग्य था कि पहल, पहले दिन से मुझे ऐसी कोई अड़चन नहीं आई। मेरे संबंध बहुत मधुर संबंध हैं सबसे और हमेशा रहे हैं। तो ये मैंने इससे स्टार्ट किया। <clears throat> गुटबाजी है आपस में इनकी है, मेरी किसी से गुटबाजी नहीं थी।
लेकिन ये कहा जा रहा है सिंधिया जी युवा नेता हैं, राहुल गांधी युवा नेता है, समय आ गया है युवा नेता के लिए। क्या आप मानते हैं कि कहीं ना कहीं इनको भी मौका मिलना चाहिए? आप तो 9 बार MP रहे हैं, आप अध्यक्ष हैं, लेकिन नए जनरेशन के नेता को आप आगे बढ़ाइए।
जो मैंने तो कहा था जो हमारी विधायक दल तय कर ले, मैं, मैं उसे स्वीकार करता हूँ। मुझे किसी पद की भूख नहीं थी। ये तो मैंने पिछले सात महीने में कई दफ़े कहा कि मेरे को भूख है, भूख है कि हम congress को वापस मध्य प्रदेश में लाएं, हम मध्य प्रदेश का भविष्य सुरक्षित रखें, ये मेरी भूख थी।
kamalnath जी, सबसे बड़ी चुनौती आपकी दूसरी जो है वो मैनिफेस्टो की है। आपने मैनिफेस्टो में बहुत वादे किए, लोन वेवर का वादा जो है कि इतने आप ऋण माफ करेंगे किसानों के, उसके बाद आपके पास कोई पैसा ही नहीं रहेगा आपकी सरकार में।
ये सब हमने ऐसे नहीं लिख दिया। हमने ये जो अपना वचन पत्र है, हमने इसको मैनिफेस्टो नहीं कहा, हमने कहा ये हमारा वचन पत्र है, क्योंकि हम जानते हैं कि मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था आधारित है अपने कृषि क्षेत्र पर, और अगर हमारे कृषि क्षेत्र में कमजोरी आई तो मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था प्रभावित होती है। सत्तर प्रतिशत लोगों की का जीवन का, का जीवन आधारित है कृषि क्षेत्र पर। तो जब तक हमारा कृषि क्षेत्र मजबूत ना होए तो हमारा अर्थव्यवस्था,
पचपन हजार करोड़ आपको देने पड़ेंगे अगर आप किसान के ऋण माफ करते हैं।
हमने सोच समझ हमने सोच समझ
क्या? क्योंकि राहुल गांधी ने कहा दस दिन में, एक दो, उन्होंने गिन के कहा एक दो तीन चार दस दिन दे दीजिए, जैसी हमारी सरकार बनती है हम ऋण माफ कर देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल हम करेंगे। हमने बड़े सोच समझ के ये घोषणा, जुमला किस बात का, दस दिन में कौन सा समय बचा है?
ये जुमला नहीं है। नहीं, मैं इसलिए कमलनाथ जी पूछ रहा हूं क्योंकि लोग चाहते हैं बदलाव, एक तरह से बदलाव चाहते हैं, नई राजनीति चाहते हैं। क्या आप मानते हैं कि आप ये नई राजनीति वाकई मध्य प्रदेश में ला, ला पाएंगे? shivraj singh chouhan काफी लोकप्रिय नेता थे, किसान पुत्र माने जाते हैं, आप पर आरोप लगाया कि आप उद्योगपति के पुत्र हैं।
मैं कौन से उद्योगपति, कौन से उद्योग से जुड़ा हूँ, सब जानते हैं कि ये तो जब मेरा वाणिज्य मंत्रालय था सबने कहा ये उद्योग से जुड़े हुए हैं, क्योंकि मेरा मंत्रालय वो था, पर किस उद्योग से मैं जुड़ा हूँ ये तो सब बात स्पष्ट है, ये तो ट्रांसपेरेंट है। मैंने 2014 के अपने इलेक्शन के एफिडेविट में सब बात खुले रूप से रखी हुई है।
आपने अपने मैनिफेस्टो में ऐसी भी बातें रखी जिससे आप पर आरोप लगा कि आप भी हिंदुत्व की राजनीति कर रहे हैं। हर डिस्ट्रिक्ट में गौशाला होगी, हर जिले में गौशाला होगी जो सरकार जिसे एक तरह से संरक्षण देगी, पैसा देगी। क्या ये सब होगा या ये भी एक तरह से बीजेपी के साथ कंपीट करने के लिए चुनाव में आपने किया था?
बिल्कुल होगा। बिल देखिए, हाँ, हम हम अपनी भावनाओं से ये बात कही है। हम हिंदू, आ, हम धर्म को राजनीतिक मंच पर नहीं लाते। ये क्या भारतीय जनता पार्टी ने ठेका ठेका लिया हुआ है धर्म का? क्या उनके पेट में क्यों दर्द होता है जब हम मंदिर जाते हैं? उनके पेट में क्यों दर्द होता है जब हम आ, कोई धार्मिक काम करते हैं? सब करें, पर हम इसको राजनीतिक मंच पर नहीं जाते लाते।
नहीं, आपने भी कोशिश की साधु संत समाज को congress का, का, का समर्थन मिले, आपने उनके प्रोग्राम्स आयोजित किए, कहीं ना कहीं आपकी भी रणनीति थी ये।
अगर साधु संत, मैंने तो अगर साधु संत समाज ने इनका विरोध किया है, साधु संत समाज ने किया है, मैंने तो ये बात कही कि हर वर्ग इनसे नाराज है, नौजवान इनसे नाराज है, किसान इनसे नाराज है, महिला असुरक्षित महिला इनसे नाराज है, अब तो साधु संत भी इनसे नाराज हो गए।
नहीं, पर अगर सब इतने नाराज होते तो फिर इतनी तो फिर आपको भारी जीत मिलनी चाहिए थी।
हाँ, हमें भारी मैं मा,
आ, आप मानते हैं एंड में आपको कैसी जीत मिली? 114 230 में।
बिल्कुल मैं मानता हूं, क्योंकि एक हिस्से में विंध्य में हमें जो हमें उम्मीद थी वो उम्मीद में हम नहीं खड़े उतर पाए, क्योंकि वहाँ हमारा result जो आना था, नहीं तो हम 140 तक पहुँचना।
मंदसौर जहां किसान का किसान एजिटेशन हुआ वहां भी आप हारे हैं,
बिल्कुल हमारी केवल एक सीट आई है मंदसौर नीमच में।
तो फिर इसका मतलब है पूरी तरह से किसान समाज आपके साथ नहीं है। अभी भी congress congress को पूरा विश्वास नहीं, किसानों का पूरा विश्वास अभी तक congress पार्टी में है नहीं,
किसान समाज, किसानों का पूरा विश्वास है congress पार्टी पर। कई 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 बात हमारा जाति समीकरण गलत होता है, कई बार हमारा उम्मीदवार जो है लोग उसे स्वीकार नहीं करते, ये बातें होती हैं।
नौजवानों का विश्वास नहीं है।
इसका ये मतलब नहीं कि कोई किसान congress के साथ नहीं है या नौजवान congress के साथ नहीं है।
सबसे बड़ी बात आपने नौजवानों की बात कही, नौकरियां।
कहां मिलेगी वो नौकरियां?
जब तक
मध्य प्रदेश में प्राइवेट इन्वेस्टमेंट है नहीं उतना।
जब तक हम रोजगार के नए मौके नहीं बनाएं तब तक रोजगार की ये भयंकर समस्या दूर नहीं होगी।
आप मानते हैं?
मैं तो मानता हूं, पर इसके लिए निवेश की आवश्यकता है। निवेश कोई किसी प्रदेश में लगाता है जब उस प्रदेश पर विश्वास होए। ये आप निवेश को डिमांड नहीं कर सकते, आपको अट्रैक्ट करना पड़ता है। एंड जब तक आप ऐसा वातावरण प्रदेश में ना बनाएं कि लोग कहें हम मध्य प्रदेश में निवेश लगाएंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे, ये वातावरण था नहीं।
आप राहुल गांधी को कितना श्रेय देते हैं इस जीत के लिए?
पूरा श्रेय देता हूं कि उनका मार्गदर्शन में पूरा चुनाव हुआ। उन्होंने बहुत मेहनत करी, कितनी सारे उन्होंने कार्यक्रम किए, लोगों में एक नई ऊर्जा आई, हमारे कार्यकर्ताओं में एक नई ऊर्जा आई।
लेकिन आप मानते हैं 2019 का चुनाव बहुत अलग होगा, तब नरेंद्र मोदी फैक्टर आएगा। ये तो राज्य का चुनाव था, केंद्र का चुनाव 2019 में अलग होगा कमलनाथ जी।
अभी भी मोदी जी का फैक्टर था, ये कहें कि नहीं था। उन्होंने कितना प्रचार किया मध्य प्रदेश में, बहुत ज़बरदस्त प्रचार किया। उन्होंने तो छिंदवाड़ा भी आए थे, अमित शाह भी छिंदवाड़ा आए, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री भी कई दफ़ा कई मीटिंग करी, हमारे गडकरी जी भी आए, पर एक सीट नहीं जीत पाए छिंदवाड़ा में।
कहीं ये आपकी सबसे बड़ी सफलता आप मानते हैं, क्योंकि लोगों को लगा था कि अमित शाह और नरेंद्र मोदी को चुनाव में कोई नहीं हरा सकता, खास करके कांटे की टक्कर में। आपने उन्हें कांटे की टक्कर में हराया है। क्या क्या मायने देते हैं, क्योंकि आप 9 बार एमपी रहे हैं, कहीं ना कहीं क्या आप समझते हैं कि कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जिसे हराया नहीं जा सकता? कांग्रेस में एक डर था, कांग्रेस वर्कर में डर था कि अमित शाह और नरेंद्र मोदी को हराया नहीं जा सकता।
देखिए, एक बात याद रखिए, हमारे देश के लोग, मध्य प्रदेश के लोग सरल स्वभाव के हैं, गरीब हैं, पर मूर्ख नहीं हैं। वो सब कुछ स्वीकार कर लेंगे, कभी निराश होना भी स्वीकार कर लेंगे, पर उन्हें ठगा जाए, जिस दिन उनको ये एहसास हो कि हमें ठगा गया है, वो कभी स्वीकार नहीं करेंगे।
आप नहीं ठगेंगे लोगों को। ये गुटबाजी जो होगी, आप कह रहे हैं कि गुटबाजी अब खत्म मध्य प्रदेश में आज से।
हम क्यों ठगे? बिल्कुल पहले ही ख़त्म थी। मैं तो कह रहा हूँ, जिस दिन से मैंने चार्ज लिया था, एक पहली मई से जब मैंने ये पद संभाला था, उस दिन से गुटबाजी ख़त्म थी।
आप पर और एक उंगली लगती है कि आप दिल्ली दरबार के हैं। आखिर में आपने भोपाल में समय नहीं बिताया, आपने ज्यादातर समय दिल्ली में बिताया। 9 बार आप एमपी रहे हैं। कहीं ना कहीं क्या ये आपको दिक्कत होगी? मध्य प्रदेश की राजनीति, वहां मुख्यमंत्री बनना एक बात होती है, केंद्र में मंत्री बनना एक दूसरी बात होती है।
मैं, मुझे ये नहीं लगता कोई परेशानी है। मैं मध्य प्रदेश समझता हूँ, चालीस साल मेरी राजनीति मध्य प्रदेश में रही है, मैं ज़िले ज़िले को समझता हूँ। तो ये कोई चार्ज लगाने के लिए कुछ भी कहते, मुझे इसकी कोई चिंता नहीं है।
क्या, क्या आप मानते हैं ये आपकी आखिरी लड़ाई है? क्योंकि आप अब इतने सालों से राजनीति में रहे हैं, ये आपके लिए बड़ी लड़ाई थी, एक ये आपका सपना था कि एक ना एक दिन आप मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने, वो आज सपना आज साकार हो गया।
मेरा सपना
क्या ये आपकी आखिरी सबसे बड़ा बड़ी लड़ाई है?
मेरा सपना था कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस को वापस लाएं, ये मेरा सपना साकार हुआ।
अब अगला सपना आपका है कि शायद कि जी तो यही मैं पूछ रहा हूं, क्या आप मानते हैं कि 2019 का चुनाव आपके लिए अभी भी बहुत ही मुश्किल चुनाव होगा?
2019 में मैं नहीं मानता।
मोदी वर्सेस हु, सरकार आज भी अमित शाह कहते हैं हमारे पास नरेंद्र मोदी है, विपक्ष के पास कौन नेता है?
तीन प्रदेशों ने ये साबित कर दिया कि congress के पास कौन है। तीन प्रदेशों ने ये साबित किया है कि congress के पास राहुल गांधी है। ये तो आज आंकड़े बता रहे हैं।
आप कह रहे हैं 2019 का चुनाव मोदी वर्सेस राहुल होगा, मोदी बनाम राहुल होगा।
बिल्कुल मोदी, बिल्कुल बिल्कुल
आपको नहीं लगता कि इससे आपको दिक्कत होगी? मोदी अभी भी लोकप्रिय नेता माने जाते हैं, अगर आप इसे प्रेसिडेंशियल कॉन्टेस्ट बनाए तो एडवांटेज बीजेपी को होगी।
मैं बिल, मैं बिल्कुल नहीं मानता कि लोगों को विश्वास है राहुल गांधी में। ये बात साबित हुई है और हमारा गठबंधन होगा। आज जो राष्ट्रीय गठबंधन की बात हो रही है, ये हमें कभी नहीं भूलना चाहिए था कि भारतीय जनता पार्टी को 2014 के चुनाव में 31% वोट मिला। इसका मतलब लगभग 70% लोगों ने भारतीय जनता पार्टी को नहीं चुना। और ये भारतीय जनता पार्टी ने प्रचार किया कि हमें जन आदेश मिला है, जन आदेश मिला। ये पहली राजनीतिक दल है विश्व में जो 31% वोट पाके कहती है हमें जन आदेश मिला।
सर, आपको भी बीजेपी से कम वोट मिले हैं, एक पांच पॉइंट वन परसेंट कम वोट मिले उनको, चालीस हजार आपसे या साठ हजार वोट ज्यादा मिले पॉपुलर वोट में, फिर भी सरकार आपकी बनने जा रही है।
नहीं, पॉइंट वन, पॉइंट वन नहीं, हमारी पॉपुलर वोट में हम पीछे नहीं है। पॉपुलर वोट में हमें उनसे ज़्यादा मिले।
जी,
वो कह रहे हैं कि आपको हमें मैं, मैं, आ,
एक पॉइंट वन परसेंट यही है,
का कोई मतलब नहीं। अंत में लोगों ने बीजेपी को रिजेक्ट किया है, बीजेपी को हटा के उखाड़ के फेंका है। ये आज निचोड़ है। और तीन प्रदेशों में, तीन प्रदेशों में उन्होंने किया है, ये नहीं कि एक में। और ये पूरा हिंदी क्षेत्र है, हिंदी बेल्ट है।
इसका इन्फ्लुएंस होगा उत्तर प्रदेश बिहार की राजनीति में आपको लगता है, या कि केवल मध्य प्रदेश के राज्य चुनाव तक सीमित है?
मध्य प्रदेश में पांच राज्यों ने घेरा हुआ है मध्य प्रदेश को, हर प्रदेश में प्रभाव पड़ेगा।
आखिरी में मैं कहूंगा, कमल को एक तरह से kamalnath ने हराया है। अब kamalnath भोपाल जा रहे हैं, दिल्ली मिस करेंगे?
नहीं, मैं दिल्ली मिस नहीं करूंगा। मैंने तो भोपाल बहुत देखा है, मैंने अपने मध्य प्रदेश बहुत देखा है, मैं मिस क्यों करूंगा?
क्योंकि आपके दोस्त बहुत यहां हैं, आपके आपके दोस्त हर तरफ कहा जाता है।
मेरे दोस्त,
kamalnath जी आपकी एक खूबी ये कही जाती है, kamalnath के आदमी चारों तरफ हैं।
मेरे मेरी दोस्ती सब जगह है और इसलिए मैं समझता हूँ कि मेरी सबसे बड़ी पूंजी है।
तो अब मुख्यमंत्री बनने के बाद उसी तरह से आप चलेंगे, सबको साथ लेकर आप, आप अपनी राजनीति चलाना चाहते हैं।
सबको साथ ले,
दिग्विजय सिंह, ज्योतिरादित्य सिंह, अरुण यादव, जितने भी मध्य प्रदेश के नेता हैं, सबको साथ लेकर आप करेंगे।
सब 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 साथ थे और सब साथ रहेंगे।
चलिए kamalnath जी, आपने बड़ी जीत हासिल की है। पंद्रह साल बाद मध्य प्रदेश congress की तरफ आ गया, मध्य प्रदेश का हाथ इस बार congress के साथ है। आपने आज तक से बात की, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. ये थे मध्य प्रदेश के अगले मुख्यमंत्री अपने पहले इंटरव्यू में आज तक से बात करते हुए।
देखते हैं किस तरह के वो मुख्यमंत्री बनते हैं। Thank you very much.